ओम सिरीगनी सायनम दोस्तू एश्ट्रो समाधान यूट्यूब चैनल में आपका हार्दिक स्वागत है दोस्तू आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं दो सितंबर सनीवार के रासी फल्क के बारे में कि यह दिन मकर राशी वालों के लिए कैसा रहने वाला हैं किन-किन चीजों से इनको फाइदा होगा किन-किन चीजों से इनको सावधान रहना होगा इनकी लव लाइफ कैसी रहेगी करियर कैसा रहेगा बिजनिस और वियापार कैसा रहेगा और स्वास्थ की महत्पपूर्ण जानकरी हम आपको देंगे और इस वीडियो के यंत में हम आपको एक उपाई भी बताएंगे जिससे आप अपने आज के दिन को और भी अच्छा और भैतर बना सकें दोस्तो आगे वीडियो सुरू करने से पहले मेरी आप लोगों से रिक्वेस्ट है अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो चैनल सब्सक्राइब करें साथ में नोटिफिकेशन बैल को भी दबाएं जिससे समय समय पर आप लोगों तक हमारी नेनी वीडियो पहुंश सके चली दोस्तो बात करते हैं कैसा रहेगा मकर राशी वालों के लिए सनीवार का दिन सबसे पहले बात करते हैं कि आपके लिए आज पोजिटिव रहने वाला हैं दोस्तो आप लोग बहुत ही अधिक संतुलित प्रवर्ति के होते हैं आप अपने समाजिक संबंदों को आज और अधिक मजबूत करेंगे धर्मिक कारों में आज आपका अधिक समय व्यतित होगा घर में किसी के विवास संबंदित कोई योजना बन सकती है आज कोई रुकी हुई बड़ी पेमेंट मिलने से आर्थिक समस्याइं काफी हद तक हल हो जाएंगी तथा टैंसन भी दूर होगी घर के बुजुर्गों का आशिरवाद और सयोग आपकी परिस्तानियों में सायक सिद्ध होगा आपके व्यक्तित्व तथा आत्म विश्वास के समक्ष आपके विरोधी परस्त होंगे समाज में आपका मान सम्मान बढ़ेगा आप समाज में सम्मानित महसूस करेंगे और इसकी बज़े से आप अपने कारों को भी बहतरीन तरीके से करने में समर्थ होंगे दोस्तो आज संतान को भी कोई महत्पपूर्ण और बड़ी उपलब्दी मिलने से घर में खुसी भरा माहूल रहेगा नजदी की रिष्टेदारों के साथ गेट टूगेदर का भी प्लान बन सकता है खर्चों की भी अधिकता का भी आज आपको दुख नहीं होगा यदि कोई कोट केस चल रहा है तो उस पर भी आज विचार विमर्ष हो सकता है जिससे की फैंसला आपके पक्ष में आ सके साथ ही किसी बहत्पपूर्ण व्यक्ती का भी सेहोग आपके कारों को और अधिक शुगम बनाएगा पिछले कुस समय की ठकान भरी दिन्चरिया से आज आपको रात मिलेगी साथ ही समय नजदी की मित्रों के साथ मनोरंजन संबंदी आमोद प्रमोद में व्यतीत होगा बच्चे की किलकारी से संबंदित कोई सुब सूचना आज आपको मिल सकती है जिससे घर परिवार में काफी खुसी बरा माहौल रहेगा दोस्तो बात कर लेते हैं जब के लिए क्या नेगेटिव हो सकता है दोस्तो आज किसी भी प्रकार की यात्रा से नुकसान होने की संभावना लग रही है इसलिए यात्रा को आज इस्थागित रखें आर्थिक समस्याओं को लेकर घर में कुछ तनाव भी आज रह सकता है आज दोस्तो और बेकार के कामों में अपना समय वर्त ही व्यतित ना करें क्योंकि इनकी वज़े से आपके महत्पूर्ण कार रहें बीच में ही रह जाएंगे विध्यारती वर्ग को अपनी पढ़ाहिक के प्रती ज्यादा ध्यान देनी की आवशकता है आएके सादन भी आज आपके लिए सामाने ही रहेंगे इसलिए अपने खर्चों पर अंकुष लगा कर रखना आवशक है पैसे के मामलों में हात तंग रह सकता है परन्तो इस समय अपना दरश्टी कौन शकारात्मक बना कर रखना ही उचित है साथी साथ पडोसियों के साथ भी किसी बात को लेकर किसी भी प्रकार का कोई मतबेद आज हो सकता है पुलिस थाने जाने की भी नौबत आ सकती है इसलिए अपने आक्रोस पर कंटोर लखना जरूरी है कोई भी निर्णे दिल की अपेक्छा दिमाग से ले भावुकता में आकर आप अपना नुक्षान कर सकते हैं बच्चों की गती विदियों पर कड़ी नजर रखें उनके द्वारा किसी प्रकार का नुक्षान हो सकता है कोई भी बड़ा फैसला लेने से पहले किसी अनुबवी व्यक्ति की सला आप अवश चले जमीन जायदात से संबंदित कावजी काररवाही को बहुती अधिक ध्यान से करें किसी भी प्रकार की दोका दड़ी आपके साथ हो सकती है थोड़ा साफधन रहें दोस्तों बात कर लेते हैं जब लव लाइफ के शिर रहने वाली है दोस्तों घर के किसी भी मामलों को हल करने के लिए जीवन साथी का आज आपको पूर्ण शयोग प्राप्त होगा प्रेम संबंदों में गलत फैमी की वज़े से कुछ दूरियां बढ़ सकती है किसी विपरीत लिंगी व्यक्ति के प्रती आज आकरशन बढ़ने से परसनल लाइफ में कुछ दिक्कते उत्पन हो सकती है इसलिए अपनी भावनाओं को सहियमित रखे पती-पत्नी के मदूर संबंद रहेंगे किसी बच्चे की नकारात्मक बात को लेकर कुछ तनाव रह सकता है पती-पत्नी में भावनात्मक संबंद मदूर रहेंगे परन्तु घर में जादा हस्त छेप करना ठीक नहीं दोस्तो अपनी वेस्तम दिन्चरिया में से घर के लिए भी समय अवश्य निकाले घर के लोग आपकी भावनाओं की काफी कदर करेंगे दोस्तो आज का दिन आपके प्रेम जीवन के लिए बहुती अच्छा दिन रहने वाला है दोस्तो इस दिन का आपको अवश्य ही लाब उठाना चाहिए दोस्तो बात कर लेते हैं जब का वैविशाई केरियर कैसा रहने वाला है दोस्तो आर्थिक गती वीदियो में अभी कोई सुदार होने के संभावना नहीं है परन्तु भविश्य संबंदित योजनाओं के लिए अभी से ही मेहनत करना आवश्चक है नोकरी पेशा वेक्तियों के लिए आज प्रमोशन के योग बन रहे हैं साथी साथ कारेश्चेत्र में आज मन कुछ विचलित होने की वज़े से ध्यान नहीं लग पाएगा तथा निर्ने लेने में भी कुछ ऐस हैज महसूस करेंगे इसलिए कोई भी काम करने से पहले घर के वरिष्ट जनों की सला आप अवश्च चलें वेवसाइक परिस्तितियां अभी पूर्ववत ही रहेंगी परन्तु मार्केटिंग संबंदित कारों से आज कुछ फायदेवंद ओर्डर भी आपको मिल सकते हैं इसलिए पार्टियों के साथ आज संपर्क में रहें सरकारी सेवारति व्यक्तियों को काम की आज अधिक्ता रहेंगी आज कारेशित्र में गतिविदियां बहतर रहेंगी आपकी अच्छी छवी की वज़े से मार्केट में आपको अच्छा ओर्डर मिलने की आज संभावना है इसलिए अपना पूरा ध्यान अपने कारेश पर ही केंद्रित रखें नोकरी पेशा व्यक्तियों के लिए भी आज का दिन बहुती महत्पपुन रहेगा दोस्तो साथी साथ कोई भी निर्णे दिल की अपेक्छा आप दिमाख से लें भवुक्ता में आकर आप अपना नुक्सान कर सकते हैं बच्चों की गत्य विद्यों पर कड़ी नजर रखें उनके दौरा किसी प्रकार का आज नुक्सान हो शकता है दोस्तो अपने वेवसाय से संबंदित किसी भी प्रकार के प्लान को आप दूसरों से सेर ना करें नहीं तो आपको काम का ज़्यादा फायदा नहीं होगा और लोग उसका फायदा उठा लेंगे दोकरी पेसा वेक्टी भी अपनी फायल और डोकुमेंट्स बहुती अधिक समाल कर रखें अन्यता आप परिसानी में बढ़ सकते हैं साफधन रहें दोस्तो बात कर लेते हैं आपका स्वस्त कैसा रहने वाला है दोस्तो अपने आप में आत्मभल की कमी आज आप महसूस करेंगे इसकी वज़े से शाररिक कार्रे छमताओं में भी कमी आएगी इसलिए आज आप अपने आपको बहुती ऐस्वस्त महसूस करेंगे इसके लिए आप अपनी दिंचरिया को बहुती सयमित रखें इसके लिए आप रोजान योग करें, वैयाम करें, स्वस्त रहें दोस्तो अब बात कर लेते हैं आज आपके लिए विशेश शुपाई क्या हैं दोस्तो आज आप इशनान आदिशे निर्वत्र होने के बाद थोड़े से काले तिल, थोड़ा सा आटा और थोड़ा सक कर ले इसके बाद आप इन तीनों चीजों को मिलाकर इसका एक मिश्रन तयार कर ले इसके बाद आप इस मिज़ण को भगवान शनिदेव का इसमनन करते हुए चीटियों को खिलाएं और साथ इसाथ अपनी मनों काम नहीं मांगे या दोस्तों ऐसा करने मात्र से ही भगवान शनिदेव बहुत जल्द प्रशन होकर आपके समस्त कष्टों को दूर करेंगे जो भ भगवान शनिदेव कास्तिरवाद आपको प्राप्त हो सच्चे दिल से कमेंट स्बोक्स में जैश शनिदेव अवश्च लिखें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें धन्यवाद